और सभी साथियों को नमस्ते। अभी हिंदी सेशन को शुरू करते हैं। सभी का स्वागत है। अ, सभी को नमस्ते। नम
ठीक है। तो सभी का स्वागत है इस मॉर्निंग सेशन में, सुबह के सत्र में, जिसमें हम लोग एक्सरसाइज वन स्टेप फाइव पर बात कर रहे हैं। तो जस्ट मैं ब्रीफली रख देता हूँ स्टेप फाइव, क्योंकि एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेप है। इस स्टेप से हमको ये आवश्यकता बनती है कि वास्तविकताओं को समझना हमारी एक आवश्यकता है। ये आवश्यकता क्रिएट होती है इस स्टेप से। तो वह कैसे आवश्यकता क्रिएट हो रही है उसको मैं ब्रीफली रख देता हूँ, और फिर हम लोग के जो ऑब्जर्वेशन रहे हैं स्टेप वन से स्टेप फाइव तक, कल से आज तक, उसको हम लोग रखेंगे और आपस में डिस्कस करेंगे। तो स्टेप वन में हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, है ना? और ऑब्जर्वेशन को इतना सूक्ष्म कर रहे हैं कि हम आशा के पीछे विचार और विचार के पीछे भाव, यहाँ तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। और ये सूक्ष्मता के साथ ऑब्जर्वेशन करना एक इंपॉर्टेंट बात है, है ना? अगर हम सूक्ष्मता से भाव तक नहीं पहुँच रहे हैं तो फिर हम बहुत सारा तर्क के आधार पर चीज़ों को सेट करते हैं और उससे भाव का मूल्यांकन नहीं हो पाता है। तो भाव का मूल्यांकन नहीं हो पाता है तो हमारे संस्कार में कोई चेंज नहीं होता है, क्वालिटेटिव शिफ्ट नहीं होता है। क्वालिटेटिव शिफ्ट के लिए ये एक इम्पॉर्टेंट बात है कि हम अपने कल्पनाशीलता में देखते हुए जो बीज पड़ा हुआ है हमारे आशा और विचार के लिए भाव के रूप में, उस बीज को ठीक से देखना और उसका ठीक ठीक मूल्यांकन करना। तो इस तरह से देखेंगे तो स्टेप वन एक सिंपल और बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। टू थ्री में हम उसका मूल्यांकन कर रहे हैं कि वो हमको सहज स्वीकार है कि नहीं है, हम इसकी निरंतरता चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं, ये जो भाव चल रहा है ये सहज है असहज है, मैं उससे सुखी होता हूँ दुखी होता हूँ, ये सब मूल्यांकन कर रहे हैं। स्टेप फोर में हम ये देख रहे हैं कि अब मूल्यांकन जो कर रहे हैं उसका निर्णय कौन ले रहा है। तो निर्णय के रूप में देखेंगे तो निर्णय तो मैं ही ले रहा हूँ, लेकिन अभी तक इस बात का अगर क्लैरिटी नहीं है तो उसको अभी बिल्कुल मान मत लें कि मैं ही ले रहा हूँ। अदरवाइज क्या होगा, अगर हम केवल मान लेंगे और उसको ठीक से देखेंगे नहीं तो हर बार जब निर्णय गलत होगा <clears throat> तो हमको गिल्ट फील होगा।
है ना। बिना देखे हम चीज़ों का एज इट इज मान लेंगे तो बहुत बार हमको गिल्ट फील होगा कि मैं ऐसा निर्णय क्यों ले लेता हूँ, जबकि हम लोग सुबह से एक्सरसाइज भी कर रहे हैं। इसलिए उस किसी भी चीज़ को मानने की ज़रूरत नहीं है, उसको ठीक से देख लें कि मैं ही निर्णय ले रहा हूँ या परिस्थितियाँ करवा रही हैं या फिर कोई व्यक्ति करवा रहा है। तो जब इस बात की क्लैरिटी हो जाए कि निर्णय मैं ही ले रहा हूँ, तब स्टेप फाइव एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। और स्टेप फाइव से हमको ये क्लियर होता है कि मैं जब निर्णय मैं ही ले रहा हूँ तो ऐसे निर्णय मुझसे कैसे हो जाते हैं जो मेरे निरंतर सुख में ऑब्स्टिकल हैं। तो मैं तृप्तिपूर्वक जीना चाहता हूँ, निरंतर सुखपूर्वक जीना चाहता हूँ, लेकिन जब निर्णय लेने जा रहा हूँ तो निर्णय फिर अन्यथा भाव विचार के कैसे हो जा रहे हैं। ये एक इम्पॉर्टेंट बात है इस सेंस में कि ये चाहते हुए भी कि मैं तृप्तिपूर्वक जीना चाह रहा हूँ, जब निर्णय ले रहा हूँ तो अन्यथा भाव का निर्णय क्यों ले लेता हूँ। ये बात अगर ठीक से अपने को दिख जाए कि निर्णय मैं ही ले रहा हूँ और फिर क्यों ले रहा हूँ, जबकि ये सुख के अर्थ में नहीं है, है ना, हमको इससे परेशानी हो जाती है, ऐसे हो जाते हैं। फिर हमको ये क्लियर होगा कि हमारे निर्णय के पीछे का जो आधार है वो समझ नहीं है, कोई ना कोई मान्यता है। समझ मतलब अस्तित्व की समझ, अस्तित्व में चैतन्य इकाई की समझ, चैतन्य इकाई का बाकी इकाइयों के साथ जो संबंध है उसकी समझ, और बड़ी व्यवस्था में जो भागीदारी है उसकी समझ। ये समझ का क्लियरिटी नहीं होने की वजह से हम अस्तित्व के बारे में कुछ मान लेते हैं ना, ह्यूमन बीइंग के बारे में कुछ मान लेते हैं, अपने सुख के बारे में कुछ मान लेते हैं, भागीदारी के बारे में कुछ मान लेते हैं। मान के जब करने जाते हैं तो कभी निर्णय ठीक बैठते हैं, कभी निर्णय ठीक नहीं बैठते हैं। तो मानने के साथ दिक्कत ये है, इश्यू ये है कि उसकी निरंतरता नहीं होगी, निश्चितता नहीं होगी। तो अगर मानना सही है तो भाव सही भी हो सकता है, मानना गलत है तो भाव अन्यथा भी हो सकता है। अब ये जो अनिश्चितता है ये हमारे में बार बार अन्यथा भाव क्रिएट होता है और इस अन्यथा भाव से फिर हम परेशान होते हैं। फिर हम परेशान होते हैं और हमको इस बात की अगर क्लियरिटी नहीं है कि मेरा निर्णय किसी मेरी मान्यता से हुआ है, तो हम उस परेशानी को आशा के रूप में दूसरे से एक्सपेक्ट करते हैं। उस परेशानी का जो सोल्यूशन है वो आशा के रूप में दूसरे से एक्सपेक्ट करते हैं। तो हमको लगता है कि मेरा मानना तो ठीक है, अब ये जो मेरे में दुख हुआ है ये बाहर की परिस्थिति या व्यक्ति के कारण हुआ है, तो वो आशा में चला जाता है। फिर हम दूसरे से आशा करते हैं कि अब ये ठीक हो जाएगा तो मेरा जो अंदर निर्णय लिया है वो सब ठीक हो जाएगा। इसलिए इस बात की क्लियरिटी अपने में होना एक इम्पॉर्टेंट बात है कि मैं निर्णय जो ले रहा हूँ मान्यता के आधार पर ले रहा हूँ कि समझ के आधार पर ले रहा हूँ।
समझ के आधार पर लेंगे तो उसमें निश्चितता बनी रहेगी, निरंतरता बनी रहेगी, हमको तृप्ति फील होता रहेगा। मान्यता के आधार पर लेंगे तो एक्सीडेंटली कुछ भी स्टार्ट हो सकता है। तो कल भी हम लोग इस पर बात कर रहे थे कि बहुत सारी मान्यताएँ हमें बनी रहती हैं और वो मान्यताएँ भी आपस में कंफ्लिक्टिंग हो जाती हैं, उनसे जो इच्छा जनरेट होती है वो भी कंफ्लिक्टिंग हो जाती है। तो कल हम लोग इस पर बात कर रहे थे कि एक मान्यता ये बनी हुई है कि लोग हमको अच्छा इंसान स्वीकारें, लेकिन दूसरी मान्यता ये भी है कि चलेगी तो सिर्फ मेरी चलेगी। संबंध से बात करेंगे तो लोग हमको अन्यथा लेंगे। हमको अपने को पूरा अवेयर भी होना है, लेकिन दूसरी मान्यता ये भी बनी हुई है कि ये सुविधाएँ भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, है ना, बिना इतना सुविधा के कैसे काम बनेगा। तो अब इस तरह की बहुत सारी मान्यताएँ बनी हुई हैं और उन मान्यताओं से हमारे इच्छा विचार आशा बनते रहते हैं, और अगर वो मान्यताएँ ठीक के अर्थ में नहीं है तो मान्यताएँ आपस में कन्फ्लिक्ट करती रहती हैं। अभी जो कन्फ्लिक्ट करती रहती हैं इसका मेरे अंदर अंतर्विरोध क्रिएट होता रहता है। इसीलिए ये तय करना एक इंपॉर्टेंट बात है स्टेप फाइव में कि मैं जो निर्णय ले रहा हूँ इसके पीछे समझ है वास्तविकताओं की या मेरी कोई मान्यता है। इतनी बात हम लोग कर रहे हैं, है ना? तो हम लोग कल से आज तक इसको देख रहे होंगे, ऑब्जर्व कर रहे होंगे, और सही भाव भी चल रहा है तो उसको भी देखना है, ये मान्यता के तहत आ रहा है कि समझ के तहत आ रहा है। जैसे विश्वास के भाव से जीना है, ये हमने मान लिया है विश्वास के भाव से जीना है, इसलिए विश्वास के भाव से स्टार्ट कर रहे हैं, या हमको ये समझ में आया कि हमारे लिए सहज भाव क्या है और उस भाव को मैं देख पा रहा हूँ, इस दूसरे व्यक्ति के लिए भी देख पा रहा हूँ, इसलिए मैं विश्वास के भाव से स्टार्ट कर रहा हूँ। अन्यथा चल रहा है तो उसको भी ठीक से इवेल्युएट कर लें कि ये जो अन्यथा भी चल रहा है ये मान्यता से चल रहा है, और मान्यता से चल रहा है तो किस वास्तविकता को मैं नहीं समझ पाया हूँ, देख पाया हूँ, जिसके अभाव में मैंने कुछ मान लिया है। क्योंकि कुछ माना है और अन्यथा मान लिया है तो इसका मतलब उससे रिलेटेड जो रियलिटी है उसको हम ठीक से नहीं देख पाए हैं, इसलिए हमने कुछ मान लिया है। तो स्टेप फाइव एक बहुत ही टर्निंग पॉइंट है इस बात के लिए कि अब समझना मेरी आवश्यकता है।
है ना? वास्तविकताओं को समझना मेरी आवश्यकता है। स्टेप फोर में एक इंपॉर्टेंट बात यह थी कि निर्णय मैं ही ले रहा हूँ, अब मुझे अपने निर्णयों को ध्यान से देखना है। अब स्टेप फाइव में ये बात आ रही है कि निर्णय तो ले ही रहा हूँ, लेकिन बिना वास्तविकता को समझे अगर किसी मान्यता से निर्णय ले रहा हूँ तो उसमें निश्चितता नहीं होगी। इसलिए वास्तविकताओं को समझना है, ठीक ठीक जैसा है चीजें वैसा ही, फिर उसके आधार पर निर्णय लेना है। अब ये मेरी आवश्यकता बन गया है, तो अब ये मेरी आवश्यकता बन गया है, इसलिए मैं वास्तविकताओं को समझने का काम करूँगा, उस पर ध्यान देने का काम करूँगा। ये मेरी आवश्यकता है। अब यहाँ से मेरा परिमार्जन स्टार्ट होगा। इतनी बात हम लोग कर रहे हैं, तो कल से आज तक हम लोग का जो भी ध्यान गया है हम लोग शेयरिंग कर सकते हैं, और हम लोग जब शेयरिंग करते हैं तो आपस में सभी का ग्रोथ तो होता ही है। कल से आज तक है ना हमारा इन स्टेप्स पर कोई ऑब्जर्वेशन है, कोई शेयरिंग है, स्पेशली स्टेप फाइव पर। और जब स्टेप फाइव पर बात कर रहे हैं तो वन टू थ्री फोर तो उसमें जुड़ा ही हुआ है, क्योंकि सारी स्टेप्स कनेक्टेड हैं और उसको एक के बाद एक ही करेंगे तो ही एक फ्रूटफुल रिजल्ट आने की पॉसिबिलिटी है। बताइए, तो हम में से अगर कितनी का ध्यान गया है तो हम लोग उसको रख सकते हैं। इस बात को हम देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं कि मेरे निर्णय का आधार क्या है, नंबर वन। नंबर टू, अगर मान्यता है, मतलब हमने कुछ मान लिया है, तो वो कौन सी वास्तविकता है जिसको हम ठीक से नहीं देख पाए और उसके ना देख पाने के कारण हमने कुछ मान लिया है और उस मानने से हमारे में भाव विचार चलने लगता है। इस बात को बहुत गहराई से देखने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर उस मान्यता को हम ठीक ठीक नहीं इवेल्युएट कर पाएँगे तो वो अपने में बना रहेगा, है ना, फिर उससे भाव बार बार बनता रहेगा। फिर हम विचार के लेवल पर कुछ सेट करते रहते हैं, तो विचार के लेवल पर अगर सेट करते रहते हैं तो तर्क से तर्क को सेट करेंगे तो बहुत देर वो सेटल होता नहीं है, फिर थोड़ी देर बाद वापस आता है।
नमस्ते भैया, नमस्ते सभी को।
जी।
भैया मेरी आवाज क्लियर है?
जी दीदी, आ रही है, आ रही है।
भैया मुझे ना, जब मैं ये ऑब्जर्व करने बैठती हूँ तो मुझे दिखता है कि जैसे कि ये मेरी मान्यता है, तो जिसके कारण मैं ये निर्णय ले रही हूँ। बट भैया मुझे ये नहीं समझ आता कि मान्यता और सही समझ, इन दोनों को डिफरेंशिएट कैसे करूँ।
अच्छा, ठीक है, मैं उसमें थोड़ी सी हेल्प कर देता हूँ आपकी, है ना।
ठीक है।
देखिए, दो तीन तरीके से इस बात को देख सकते हैं। अगर मान अ, समझ से आपका निर्णय हो रहा है तो उसमें एक निश्चितता बनी रहेगी। मान्यताओं से हो रही है तो निश्चितता और निरंतरता, ये दोनों ही किसी समय ब्रेक हो सकता है, है ना। तो जैसे एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे अगर हमने इस एग्जिस्टेंस में, है ना, चैतन्य इकाई, जड़ इकाई और सहअस्तित्व शून्य के साथ, इसको ठीक से नहीं समझा है तो हम ह्यूमन बीइंग को भी ठीक से नहीं समझ पाते और ह्यूमन बीइंग को हम शरीर मान लेते हैं, है ना। और जब ह्यूमन बीइंग को शरीर मान लेते हैं तो शरीर को केंद्र में रख के बहुत सारे निर्णय लेते हैं, क्योंकि हमने ये मान लिया है, एक मान्यता हो गया है कि मनुष्य जो है शरीर है। अब शरीर में ध्यान में रख के बहुत सारा निर्णय लेते हैं। तो जैसे परिवार में जो मेंबर है, है ना, हम भाव के साथ रहना चाहते हैं, लेकिन मनुष्य को शरीर मान लेते हैं, तो शरीर को केंद्र में रखकर उनके लिए प्रोग्राम बनाते हैं। जब शरीर को केंद्र में रख के प्रोग्राम बनाते हैं तो वो भाव से तृप्त हो नहीं पाते हैं। तो जैसे आपका बच्चा है, अब आपके बच्चे को ध्यान से देखेंगे तो अगर हमने उसको एज ए शरीर ही माना है तो हमारा पूरा ध्यान उसके खाने पीने, है ना, खाना पीना ठीक से हो जाए, फीस सही से सबमिट हो जाए, इन सब बातों पे बना रहता है। इतने में दूसरा तृप्त नहीं हो पाता है। जब इतने में दूसरा तृप्त नहीं हो पाता है, क्योंकि दूसरे को देखेंगे तो वो भी चैतन्य इकाई और जड़ इकाई का सहअस्तित्व है और उसकी तृप्ति भी समझ और भाव से ही होने वाली है। अब अगर वो भी अपने को शरीर माने हुए हैं, मैं भी अपने को शरीर माने हुआ हूँ, तो मैं शरीर को केंद्र में रख के बहुत सारा करता हूँ या करती हूँ, और सामने वाला उससे तृप्त नहीं होता है। जब तृप्त नहीं होता है तो एक समय पर हमको अपने में क्षोभ क्रिएट होता है कि इतना हमने किसी के लिए किया है, ये व्यक्ति सेटिस्फाइड ही नहीं होता है, है ना। हर बार दस डिमांड, हर बार दस कंप्लेन। अब इससे हम परेशान हो जाते हैं। अब ध्यान से देखेंगे तो हम परेशान क्यों हो रहे हैं अब, है ना। तो इसको अगर देखेंगे तो परेशान इसीलिए हो रहे हैं क्योंकि हमने मनुष्य को शरीर माना है और हमने इस बात को निर्णय लिया है कि शरीर के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा कर देंगे तो सामने वाला व्यक्ति तृप्त हो जाएगा। अब हम शरीर मान के चले और उसकी तृप्ति का रास्ता ढूंढ रहे हैं, और जब उसकी तृप्ति नहीं हो पा रही है तो हम परेशान हो रहे हैं।
अब जो परेशान हो रहे हैं इसके पीछे क्या इशू हुआ है उसको ध्यान से देखेंगे तो इशू यही हुआ है कि मैं चैतन्य इकाई को चैतन्य इकाई के रूप में नहीं देख पाया। तो मैं इस बात को भी नहीं समझ पाया कि मेरी भी तृप्ति समझ और भाव से होगी, दूसरे की तृप्ति भी समझ और भाव से ही होगी। इस समझ की क्लियरिटी के बिना हम जब मान्यता से स्टार्ट कर रहे हैं तो कुछ समय तो हम बहुत अच्छा करते हैं परिवार के लिए, लोगों के लिए, लेकिन एक समय बाद हमको अपने ऊपर ही प्रश्न खड़ा हो जाता है कि हम जो कर रहे हैं ठीक भी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये तो कंप्लेन ही कर रहे हैं। अब उसकी निरंतरता नहीं रही, है ना, वो ब्रेक हो गया हम जो मान के चले थे। तो मानने से जो मेरे में भाव बना था वो ब्रेक हो गया। जब दूसरे उसको अप्रिसिएट नहीं कर रहे हैं, हम परेशान हो गए। अगर समझ के साथ चल रहे हैं तो हम ये देख पा रहे हैं कि वो भी चैतन्य इकाई है, मैं भी चैतन्य इकाई हूँ, है ना। उसमें शरीर की नर्चरिंग प्रोटेक्शन एक पार्ट है, लेकिन चैतन्य इकाई तो समझ और भाव से ही तृप्त होती है। जैसे मेरी समझ और भाव से मैं तृप्त हो रहा हूँ, अब मैं अपनी समझ और भाव से तृप्त हो रहा हूँ तो मैं विश्वास के भाव से स्टार्ट कर रहा हूँ, सम्मान के भाव से स्टार्ट कर रहा हूँ, ममता के भाव से स्टार्ट कर रहा हूँ। अब मैं भाव से स्टार्ट कर रहा हूँ तो मैं तृप्त होकर स्टार्ट कर रहा हूँ। दूसरा तृप्त नहीं हो पा रहा है तो उसके ध्यान किस तरह से और जा सकता है, है ना, उसका मैं कैसे कॉम्प्लीमेंट्री हो सकता हूँ, कैसे योग उसकी योग्यता में मैं कॉम्प्लीमेंट हो सकता हूँ, इसके लिए मैं विचार कर रहा हूँ। लेकिन मैं उसकी अतृप्ति से परेशान नहीं हो रहा हूँ, क्योंकि मैं विश्वास के भाव से स्टार्ट कर रहा हूँ, सम्मान के भाव से स्टार्ट कर रहा हूँ। क्योंकि समझने पर मुझे यही क्लियर हुआ, यही भाव मैं मुझे सहज स्वीकार है, और दूसरा भी इन्हीं भाव से ही तृप्त हो सकता है। जब तक उसका ध्यान इस पर नहीं जाएगा तब तक वो हमारे किए गए एफर्ट को अप्रिसिएट नहीं कर पाएगा। तो अगर उसमें कृतज्ञता का भाव नहीं है तो हम जो एफर्ट लगा रहे हैं उसको वो अप्रिसिएट नहीं कर पाएगा। अब उसका भी ध्यान भाव पे चला जाए, अब हम इस पर काम कर रहे हैं तो अपने भी भाव पर ध्यान में रख रहे हैं क्या सहज स्वीकार है, और उसके भाव पे भी ध्यान चला जाए इस पर कर रहे हैं। अब इस पूरे प्रोसेस में हमारी तृप्ति बनी हुई है, क्योंकि हम समझ से जो भाव सहज स्वीकार है वहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, इसलिए दूसरे के एक्सप्रेशन से हम मुक्त हैं। तो इसकी निरंतरता मेरे में बनी रहेगी। इससे जो तृप्ति मिलेगी कि मैं विश्वास के भाव से चल रहा हूँ, मैं सम्मान के भाव से चल रहा हूँ, उससे हमें किसी तरह का क्षोभ क्रिएट नहीं होगा। तो ये बना रहेगा अपने में, है ना। अब मेरे में ये प्रश्न नहीं आएगा वो मुझे क्यों नहीं ठीक कर रहा, मेरे में विचार इस तरह से फैलेगा कि अब मैं इसके चैतन्य इकाई पर ध्यान दिला दूं, इसके लिए और क्या प्रोग्राम हो सकता है। अगर ये भाव समझ से नहीं बनाए, किसी मान्यता से बनाए, तो थोड़ी देर में मेरे अंदर अन्यथा भाव चलेगा कि इसके लिए कितना भी कर लो ये व्यक्ति का ध्यान कभी नहीं जाने वाला है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो उसकी निरंतरता नहीं बनती है। जी दीदी।
भैया एक्चुअली मैं तो अभी एक दूसरे के बारे में सोच ही नहीं रही हूँ। मुझे ये चीज समझ में आ रही है कि अगर मैं तृप्त हूँ ना तो सामने वाला अपने आप ही तृप्त रहेगा। क्योंकि अगर हम अपने में संतुष्ट रहते हैं ना तब भी हम दूसरे को संतुष्ट कर पाते हैं। तो जब अपने में निर्णय हम लेते हैं किसी भी चीज का, अपने डिसीजन में जब हम इधर उधर होते हैं, उसका रिजल्ट जब हमें सही नहीं मिलता है तब हम अतृप्त होते हैं।
जी।
तो वही मुझे समझ नहीं आता कि जैसे अभी मैं एक मैं सुबह चार बजे उठने का प्रयास काफी दिन से कर रही हूँ, तो बीच में हो गया था कि मैं पाँच बजे उठने लग गई थी। बट अब मेरा ये हो गया है कि सुबह सेशन के टाइम पे ही उठती हूँ। अब कुछ दिन से थोड़ा प्रयास किया तो पौने छह हुआ है। बट भैया मेरा चार बजे का नहीं हो रहा है, क्योंकि मेरा सुबह का टाइमिंग, रात को सोने का टाइमिंग मेरा बहुत लेट होता है, डेढ़ कभी दो ऐसे। वो भी अच्छी स्लीप नहीं होती, डिस्टर्ब स्लीप होती है।
जी।
तो मैं चाह के भी नहीं कर पा रही हूँ। बट इतना पता है कि अगर अपने सोचे सही दिशा में और निर्णय बनाए तो हम कर सकते हैं। इम्पॉसिबल तो कुछ भी नहीं है। बट उसी चीज का जो मैं आधार देख रही हूँ कि मेरा निर्णय का आधार क्या है, तो मुझे ये दिख रहा है कि हेल्थ, कि मैं उसको प्रायोरिटी दे रही हूँ कि मैं बीमार हो जाऊँगी अगर मैं अपना नींद पूरी तरह से नहीं लूँगी। तो ये एक था, तो इसको थोड़ा सा मैंने चेंज किया, उसको प्रायोरिटाइज किया, तो थो, मेरा टाइमिंग थोड़ा बढ़ा सुबह जल्दी उठने का। बट भैया मुझे निरंतरता नहीं दिखती है, क्योंकि फिर हेल्थ इश्यूज होने लग जाते हैं ज्यादा नींद अच्छे से नहीं लेने से, तो फिर वो फिर क्या होता है, वो फिर ब्रेक हो जाता है।
जी।
तो इसमें मुझे नहीं समझ आता कि मैं जो निर्णय ले रही हूँ जल्दी उठने का, ये मेरी मान्यता से है, पर मेरी मान्यता तो सही प्रूफ हो रही है। जब मैं जल्दी उठ रही हूँ तो हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं। तो सही समझ क्या है इसमें? अगर मैं जल्दी उठना चाह रही हूँ, ये मेरी चाहना ही गलत है क्या? तो वो मैं बहुत कंफ्यूज हो जाती हूँ भैया कि पर मुझे उठना है, जल्दी तो उठना है, योग करना है। तो वो चीज के इसको कैसे रिजॉल्व करूँ, ये नहीं समझ आता है।
हाँ, रुकिए दीदी, मैं बताता हूँ आपको, है ना। देखिए, तो पहली वाली जो मैं बात कर रहा था ना उसको ठीक से रख के फिर मैं आपकी ये दूसरी वाली बात पर आता हूँ। तो आपका जो मूल प्रश्न यही था कि भाव से चल रहे हैं कि समझ से चल रहे हैं, कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो मैंने उसका ब्रीफली आंसर दिया कि समझ से चलेंगे तो अपने में एक तो तृप्ति बनी रहेगी, है ना, उसकी निरंतरता बनेगी, उसमें निश्चितता रहेगी। और बाहर के वातावरण में जो चल रहा है उसमें अप डाउन से मैं अपने में मुक्त रहूँगा, भागीदारी करूँगा लेकिन उसके अप डाउन से अपने में परेशानी नहीं होगी। ये एक इंडिकेटर है समझ से चलने का। मान्यता से चलेंगे तो थोड़े दिन अच्छा चलेगा क्योंकि मान्यता ही है, लेकिन थोड़े दिन बाद, है ना, बाहर का वातावरण या बाहर का व्यक्ति, इसके प्रभाव में हमारी मान्यता फिर से चेंज हो सकती है, तो उसकी निश्चितता की संभावना कम हो जाती है। एक तो ये उसका आंसर था। अब ये जो आप दूसरी बात कर रही हैं तो देखिए, हमको ये बात क्लियर हो जाए कि निरंतरता किस चीज़ की होगी, है ना? आप क्या चाह रहे हैं कि निरंतरता उठने में हो जाए। इसको अगर ध्यान से देखेंगे तो निरंतरता भाव के लेवल पर होगी, निश्चितता भाव के लेवल पर होगी। तो मैं अपने शरीर का नर्चरिंग करना चाहता हूँ, मैं अपने शरीर का प्रोटेक्शन करना चाहता हूँ, मैं अपने शरीर को हेल्दी रखना चाहता हूँ। ये जो मेरे में भाव है, संयम का भाव, समझ के साथ अगर ये भाव बनता है, मैं ये देख पाता हूँ शरीर केवल इंस्ट्रूमेंट है, इसका नर्चरिंग, प्रोटेक्शन, है ना, सुबह उठना है कि नहीं उठना है, इसके पीछे का भाव देखेंगे तो संयम का भाव है। ये संयम का भाव मेरे में निरंतर बना रह सकता है अगर मैं जड़ को जड़ की तरह समझ लूँ, चैतन्य को चैतन्य की तरह समझ लूँ, और ये समझ लूँ कि जड़ इकाई यानी कि शरीर एक इंस्ट्रूमेंट है, तो इसके लिए जो मुझे करना है, उसके लिए जो भाव आ रहा है वो संयम का भाव है। तो ये संयम के भाव की निरंतरता मेरे में बनी रहेगी, एक पार्ट। अब मैं उठता हूँ और बॉडी उसको सपोर्ट नहीं कर पा रही है, तो हमको ये देखना पड़ेगा कि हमारा जो लाइफ स्टाइल है, जिसको आप ब्रीफली इंडिकेट कर रही हैं कि रात को सोने का समय सही नहीं है, एटसेट्रा एटसेट्रा, तो हमको अब ये सब देखना पड़ेगा कि हमारी बॉडी का जो व्यवस्था है, है ना, और जो बाहर हमारा लाइफ स्टाइल है, ये सब मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर मैच कर रहा होगा, ठीक होगा, तो सुबह आप उठना चाहेंगे, बॉडी को इंस्ट्रक्शन देंगे, बॉडी उठ जाएगी। अगर लाइफ स्टाइल ठीक नहीं है, है ना, सोने का समय निश्चित नहीं है, और जब सोते हैं तो बहुत सारा अंतर्विरोध भी रहता है, फिर बॉडी को हम उठाना भी चाहते हैं, अब ये मुश्किल है काम है, क्योंकि बॉडी तो मटेरियल है, वो एक सीमा के साथ ही है, उसकी भी एक सीमा को पहचानना ये भी एक इम्पोर्टेंट बात है। तो उसके लिए हमको अपना लाइफ स्टाइल के साथ जब चीज़ों को करेंगे तो बॉडी का उठना धीरे धीरे नेचुरल हो जाएगा। लेकिन बॉडी उठ नहीं रही है इसका मतलब ये नहीं है कि अपनी निरंतरता नहीं है। मेरे अंदर संयम का भाव है, इस संयम के भाव की निरंतरता के साथ मैं बॉडी की व्यवस्था को भी देखूंगी, अपना लाइफ स्टाइल भी देखूंगी, उसके योग फल में बॉडी का उठना तय हो पाएगा। जी दीदी,
जी भैया, थैंक यू।
है ना, तो भाव के लेवल पर निरंतरता रहेगी, लेकिन जब बाहर करने जाएंगे तो वो करने में हमको समझना पड़ेगा थोड़ा सा, है ना? तो वो आप हमको अपना पूरा लाइफ स्टाइल फिर देखना पड़ेगा क्या है, प्रकृति की व्यवस्था क्या है, मेरे बॉडी की व्यवस्था क्या है, जो प्रकृति की व्यवस्था है और मेरी जो डेली रूटीन है बॉडी का, वो उससे मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मैच करना है तो बॉडी का उठना सहज हो जाएगा, नहीं मैच कर रहा है तो बॉडी तो मटेरियल है ही, उस पर अगर चीज़ें हम फोर्स कर रहे हैं व्यवस्था के अगेंस्ट, तो बॉडी में थकान बनी रहती है, फिर उसका उठना मुश्किल हो जाता है।
जी दीदी।
जी भैया, मुझे ये दिख रहा है कि मैं फोर्स कर रही हूँ, इसीलिए शायद नहीं बॉडी मेरी उठ रही है। इच्छा तो है मन से, बट फोर्स करने की वजह से नहीं उठ पा रही।
जी जी बिल्कुल।
जी।
तो हम इस पे निरंतरता चाह रहे हैं कि बॉडी चार बजे उठ जाए, भले हम सोए रात को दो बजे, है ना। तो अब ये इस पे निरंतरता ऐसे नहीं होगी। निरंतरता तो भाव और समझ के लेवल पर होगी। बाहर जब करने जाएँगे तो हमको इवेल्युएट करना पड़ेगा ठीक से।
तो भैया बेसिकली मुझे ये एक्सेप्ट करना है कि मैं चार बजे नहीं उठ सकती।
नहीं, आपको ये इवेल्युएट करना है कि आपकी जो बॉडी है अभी उसकी एबिलिटी क्या है, प्लस आपका जो लाइफ स्टाइल है वो कैसा चल रहा है। अगर ये दोनों मैच करेंगे उसके क्रम में उठना हो जाएगा। तो ये एक्सपेक्ट करना ठीक नहीं है कि मैं दो बजे उठूँगा सोऊँगा, ग्यारह बजे सोऊँगा, बारह बजे सोऊँगा और हर बार बॉडी चार बजे उठ जाएगी, क्योंकि बॉडी जड़ इकाई है और जड़ इकाई अपनी सीमा के साथ में है।
ओके।
<clears throat>
जी भैया।
है ना। जी जी।
थैंक यू भैया।
<clears throat> ठीक है।
जी नमस्ते भैया, नमस्ते सभी को। आ,
नमस्ते दीदी।
भैया वैसे तो मुझे सुनना आपको इतना अच्छा लग रहा है कि इतनी क्लैरिटी बन रही है, पर मेरी कुछ दिन से मैं वेट कर रही थी स्टेप फाइव की कि कब आप यहाँ पहुँचेंगे तो मेरा शायद उत्तर बने कुछ।
अच्छा।
तो मेरा वो क्वेश्चन बन रहा था भैया ये कि जब आप ये समझा रहे हैं कि वास्तविकता को देखें, मतलब रियलिटी, उसकी भाव जो है, भाव के पीछे क्या हमारा मान्यता है या सही समझ बना हुआ है। तो मैं उस वास्तविकता को जब गहराई से देखती हूँ तो मुझे ये दिखता है कि मेरी जहाँ जहाँ आ, सही समझ के साथ मैं निर्णय लेती हूँ या कोई भी कार्य करती हूँ तो मैं सहज बनी रहती हूँ। और जैसे कि कोई भी भागीदारी करने जाती हूँ, चाहे बाहर की हो, चाहे वो मैं आ, किसी के लिए कुछ करती हूँ, तो मैं उसमें कहाँ तक फैल के मुझे करना है उस चीज को बहुत क्लैरिटी से अब और अच्छे से देख पा रही हूँ। पर अ, एक जो वास्तविकता जो कहते हैं, एक रियलिटी जो अब एक सेटिस्फेक्शन की जो बात कर रहे हैं, किसी के लिए कितना भी कर लो वो सेटिस्फाइड नहीं हो रहा है। ये कई बार बहुत जैसे वही कल्पनाशीलता में चलती है कि मैंने उसको शरीर तो नहीं माना, मैं एक चैतन्य की तरह देख रही हूँ, और क्योंकि शरीर देखती हूँ तो फिर और उसकी अलग चीजें एक दिखती है। तो वास्तविकता को वो एक रियलिटी को जब उस चैतन्य को देखती हूँ तो मुझे लगता है कि इसकी कंडीशनिंग कैसे की जाए।
फिर भी जो है उसके पीछे एक संस्कार और एक वास्तविकता जो मुझे दिखती है कि मैं तो अपने आप को रिजर्व कर पा रही हूँ, मेरी कहाँ कहाँ मान्यता थी या मेरी कहाँ क्या कंडीशनिंग थी उसको मैं देख पा रही हूँ, खुद को तो मैं कर पा रही हूँ। पर क्वेश्चन मेरी यहाँ पे आके ये बन रही है कि अगले की कंडीशनिंग शायद मैं फिर भी नहीं कर पाई। और मैंने उस वास्तविकता को जब और गहराई से थोड़ा देखा तो मुझे लगा कि जो एक रियलिटी है उसके साथ मैं जितने जुड़ के रहती हूँ तो मैं बहुत आराम में रहती हूँ, एक अपनी हैप्पीनेस में रहती हूँ। और मैं उसमें देख पाती हूँ सरलता से कि भाई मुझे क्या भागीदारी करना है, कितना फैल के करना है। और नहीं भी कर पाती हूँ तो मुझे लगता है कि मैं आ, किसी का कुछ उसके विपरीत तो नहीं जाऊँ और ना ही मैं उसको करूँ, अपने लिए तो कर पाऊँ, मतलब अपनी सहजता में तो रह पाऊँ और अपनी जो भी अ, एक लिमिटेड है उसमें तो मैं रह पाऊँ। लेकिन उसमें भी मैंने ये देखा कि कुछ अ, चाहे अगले की मान्यता कह लूं या अ, मैं बहुत स्पष्टता से और सरलता से डिस्कस करती हूँ या बात कर लेती हूँ लोगों से, जैसे संवाद करती हूँ तो लोगों को शायद वो चीज लगता है कि अ, मतलब बहुत कम चीजों में भी, एक लिमिटेड चीजों में भी इतना खुश कैसे रह लेते या कैसे मतलब दूसरों को एक सहयोग देने निकल जाते या कर लेते। और कहीं ना कहीं वो वहाँ पे एक अ, मुझे पता नहीं विरोध का भाव दिखता है अगला अगले का मेरे प्रति, मतलब मैं तो खुश हूँ पर यहाँ पे ये लगता है कि मैं उसको बॉडी से तो डिफ्रेंशिएट कर पा रही हूँ, पर यहाँ पर भी ये दिखता है कि अगले की संस्कार है, मेरी तो नहीं है, मैं उसको देख पा रही हूँ और उसको कर भी पा रही हूँ। पर कैसे यहाँ पे थोड़ा सा भैया मेरे को और क्लैरिटी दीजिए।
जी दीदी, तो दो तीन बातें हैं आपकी शेयरिंग में, है ना। मैं एक एक करके उसको रख देता हूँ डिटेल से, फिर कम पड़ेगा तो आप बताइएगा। तो एक जो बात आप कर रही हैं भागीदारी की, उसको पहले मैं कर लेता हूँ, फिर जो दूसरे की बात कर रही हैं फिर उस पर मैं आता हूँ अभी। तो इस पे तो मैं ये रखना चाहूँगा कि भागीदारी को अगर देखेंगे ना, तो भागीदारी वैभव के रूप में निकल के आएगी।
हम्म,
तो जैसे जैसे हमारा वास्तविकता के प्रति क्लैरिटी होगी, चैतन्य इकाई के प्रति क्लैरिटी होगी, चैतन्य इकाई में क्या इन्नेट है उस पर क्लैरिटी होगी, अपने पोटेंशियल पे क्लैरिटी होगी, उस पोटेंशियल से जब मैं भाव को देख पाऊंगा, अपने में प्रेम के भाव को देख पाऊंगा, तो प्रेम के भाव के साथ हर इकाई से मुझे संबंध दिखेगा।
हम्म, हम्म,
अब ये प्रेम के भाव के साथ जब हर इकाई से संबंध दिखेगा तो हर इकाई के लिए भागीदारी के बारे में विचार भाव चलाना, ये एक वैभव आएगा, वैभव के रूप में आएगा, सहज हो जाएगा हमारे लिए।
जी।
तो जैसे अगर माँ को देखें तो बच्चे के लिए बहुत सारी भागीदारी करती है,
हम्म,
तो भागीदारी अपने आप होती है, वो माँ को कोई बहुत एफर्ट नहीं लगाना पड़ता है।
जी।
तो जहाँ जहाँ हम संबंध को ठीक से देख पाते हैं, प्लेस कर पाते हैं, वहाँ वहाँ भागीदारी का होना एक सहज बात हो जाती है, एफर्टलेस हो जाता है, है ना।
जी।
फिर हम उतने में संबंधों को देखकर तृप्त होते हुए, उससे जो भाव बन रहा है उससे तृप्त होते हुए, अब किसी के लिए करना ये बहुत एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है, ये तो एफर्टलेस हो जाता है।
जी।
तो अभी जब ये प्रश्न बनता है कि हम कितना कर पाएंगे भागीदारी या थोड़ा कर पा रहे हैं, तो इसका एक अर्थ ये भी है कि अभी हम कुछ लोगों के साथ संबंध को देख पा रहे हैं या कुछ इकाई के साथ संबंध को देख पा रहे हैं। तो जितने में हम संबंध को देख पाते हैं उतने में हमारे लिए भागीदारी करना सहज हो जाता है। जितने में अभी हम संबंध को नहीं देख पाते हैं उतने में भागीदारी पर बहुत सारा प्रश्न बन जाता है। तो वो भागीदारी को सेंटर में ना रखकर भाव को सेंटर में रखकर अगर हम अपने को देखेंगे कि मेरे में किन किन भाव को मैं क्लियरली देख पाता हूँ, किन किन के साथ संबंध को देख पाता हूँ, इसको देखेंगे तो पूरे अस्तित्व के साथ संबंध है, है ना? उस संबंध के साथ अब भागीदारी को होना एक नेचुरल आउटकम है। तो जितना जितना मैं देख पाऊंगा उतना उतना मैं एक्सपेंड होता चला जाऊंगा, है ना। तो एक तो ये बात है कि भागीदारी भाव के साथ ही जुड़ी हुई है, संबंध के भाव के साथ। अब मेरे संबंध को देखने का कितना एक्सपेंशन है ये डिपेंड करेगा मैं अस्तित्व को कितना समझ पाया हूँ, है ना। तो अस्तित्व में जिन जिन चीज़ों की मुझे क्लैरिटी होती जाएगी तो अस्तित्व से अस्तित्व पूर्वक है ये क्लैरिटी हो जाए, हर एक इकाई से अस्तित्व पूर्वक है ये क्लैरिटी हो जाए, हर इकाई के साथ मेरा संबंध है ये क्लैरिटी हो जाए। अब हर इकाई को ध्यान में रख के भागीदारी के लिए भाव विचार रखना ये नेचुरल आउटकम है। एक तो ये बात है।
ठीक है दीदी, इतनी बात।
जी भैया, लेकिन अ, भैया मेरी यहाँ पे ये हो रहा है कि भाव को भी मैं देख पा रही हूँ और भाव से जितना मैंने अ, भागीदारी करा तो कहीं ना कहीं एक कोई बहुत एक बहुत बड़ा जैसे चोट मिला। और वो चोट ऐसा है कि <laughs> वो चोट ऐसा है कि मुझे फिफ्थ बैच से लेके अभी तक जब यहाँ पे आती हूँ तो मुझे, मैंने कुमार भैया को भी एक बार बोला था कि क्यों जाना है उधर, जब मैंने उस वास्तविकता को एक बार देख लिया, झेल लिया, मुझे नहीं करना उस चीज, मुझे इतने विचारों में नहीं जाना।
हाँ।
तो वो तो ठीक है, या, मैं कितनी क्लियर होती हूँ उसी हिसाब से मैं कर पाऊँगी उसको और अच्छे से, या तो मेरी कोई डीप संस्कार होगी उसको मैं चेंज कर पाऊँ, उसको मैं देख पाऊँ। पर भाव में आके जैसे लगा कि क्या बहुत ज्यादा भाव में मैं बह के या तो मैंने कुछ भागीदारी कर लिया जिसके कारण मुझे ही वो वापस चोट मिला, और जिसके कारण जो एक इतना विद्रोह वाली, मतलब एक मैंने अपने आप को थोड़ा सा किनारा किया, तो मुझे वो अच्छा तो नहीं लगा कि मैं एक साइड होके जैसे अपने आप को जैसे बहुत आइसोलेट में कर लिया, बहुत जैसे अपने में ही बहुत ज्यादा रहने लगी।
हाँ।
तो मुझे लगा कि जो भैया बात कर रहे हैं अभी रियलिटी पीछे देखो, भाव देखो, भाव के पीछे क्या मान्यता है या मेरी कोई संस्कार है या क्या उसके पीछे वास्तविकता है, उसको देखो। तो जब मैं उस वास्तविकता को फिर देखती हूँ मुड़ मुड़ के, तो मुझे लगता है कि यही रियलिटी है, जो भी है घूम फिर के वो थोड़ी सी चाहे एसेंस में आप रहो, वही आपकी हैप्पीनेस है। आप किसी के लिए अगर भाव से कर सकते हो, कम करो ज्यादा करो, वो आपकी चॉइस है। और करके भी अगर चोट लगा तो उसको भी वापस देखो, पर कुछ लोगों ने अगर चोट पहुँचाया तो सारे तो ऐसे नहीं है। तो फिर वहाँ एक वो लगता है कि हाँ वो भी बात ठीक है। तो फिर लगता है कि फिर कुछ ऐसे करने जाऊँ और भाव जो बनता है फिर लगता है कि मेरा कहीं वो एक जो ट्रस्ट है उसको फिर घात ना पहुँचे। तो भैया यहीं आके मैं रुक रही हूँ अभी बार बार।
हाँ, तो उसी का मैं नेक्स्ट आंसर देने जा रहा था। अभी तो मैंने पहली बात को एक्सपेंड किया था, भागीदारी को।
जी भैया।
अब ये जो बात आप कह रही हैं ना, इसको ध्यान से हम लोग एक बार सुन लेते हैं, फिर आप उसको इवेल्युएट करिएगा। देखिए, जिसको अभी आप रियलिटी कह रही है ना कि हमने कहीं जाकर भागीदारी किया, व्यक्ति ने कुछ और कर दिया, हम हर्ट हो गए, है ना, अब हमको रियलिटी पता चल गई है। तो बेसिकली ध्यान से देखेंगे तो हम जब बाहर इंटरेक्शन करते हैं और हमको जो एक्सपीरियंस होते हैं, उन एक्सपीरियंस के आधार पर हम कुछ मान्यता बना लेते हैं।
जब उन एक्सपीरियंस के हिसाब से मान्यता बना लेते हैं, अब ये मान्यता के तहत हमारे अंदर डिलेमा, फियर, डाउट, ये सब क्रिएट होने लगता है। ध्यान से देखेंगे तो क्या हो रहा है? ध्यान से देखेंगे तो इतना ही हो रहा है कि मैं अगर ठीक से समझ पा रहा हूँ, समझ के आधार पर मेरे में भाव बन रहे हैं, उस भाव के साथ मैं भागीदारी कर रहा हूँ, यहाँ तक मेरी तृप्ति बनी रहती है, यहाँ तक चीज़ें मेरे हाथ में है, मेरी तृप्ति बनी रहती है। भागीदारी करते हुए हम ये जो अन्यथा चीज़ें मान लेते हैं कि मैं भागीदारी कर रहा हूँ, अब दूसरा सही होगा ही, उसको कम से कम सही ना हो मुझे अप्रिसिएट तो करे, अप्रिसिएट ना करे तो कम से कम हर्ट तो ना करे। ये सब जो अन्यथा हम अपने साथ बनाते हैं ना, ये हमारे अंदर प्रॉब्लम क्रिएट करता है। और ये जो प्रॉब्लम क्रिएट करता है, इसका एक अर्थ ये भी है कि हम अपने भाव जो हमारे बने थे, जिसके आधार पर हमने निर्णय लिया था, वो समझ के आधार पर नहीं था, हमारी किसी मान्यता के आधार पर था। क्योंकि भाव के साथ अगर हम चलेंगे और सामने वाला वो रिस्पॉन्स नहीं दे पाया है, तो हम इस बात को समझ पाएँगे कि वो भी चैतन्य इकाई है, वो भी अपने संस्कारों से प्रभावित है, अपने संस्कारों के प्रभाव के कारण उसकी जो स्थिति है वैसा वो व्यक्त हो रहा है। अगर हमको ये कारण पता चल जाए कि वो ऐसा व्यक्त हो रहा है क्योंकि उसके संस्कारों की स्थिति है, उसके अंदर पोटेंशियल है, वो उसको देख नहीं पा रहा है और इस स्थिति में वो भी दुखी हो रहा है। कोई ऐसा नहीं कि बहुत सुखी होकर हमको हर्ट होकर दिया उसने, इसका दुख उस बात को भी मिल रहा है। इसकी अगर हमको क्लियरिटी हो जाए तो हम जो उससे बार बार हर्ट हो जाते हैं ना किसी मान्यता के तहत, उस मान्यता को हम ठीक से वैल्यूएट कर सकते हैं। तो भागीदारी हम कर रहे हैं यहाँ तक ठीक है, लेकिन मेरी भागीदारी करने से बाहर सब कुछ ठीक हो जाएगा, ये जो हम आशा बना लेते हैं, ये एक प्रॉब्लम है। तो जैसे आप एक पेड़ लगाते हैं, आपको प्रकृति से संबंध दिखा, आपके अंदर ये भाव आया कि चलो प्रकृति का संवर्धन करें, एनरिचमेंट करें, एक पेड़ लगाते हैं। आपको संबंध दिख रहा है, इसका आपको सुख मिलेगा। संवर्धन के लिए कुछ कर रहे हैं, इसका आपको सुख मिलेगा। पेड़ लगाएँगे, इसका आपको सुख मिलेगा। लेकिन अब वो पेड़ निकल ही जाएगा, ये एक इशू है। अब उस पेड़ का निकलना अब मेरे हाथ में नहीं है। अब उसका निकलना बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड है। उसका ज़मीन का क्वालिटी, उस पेड़ की अपनी इंटरनल प्रिपरेशन, बाहर का वातावरण, धूप, हवा, पानी। अब हम भागीदारी करते समय इन सब बातों को भी अपने फेवर में ही कर लेना चाहते हैं, तब हमारे लिए एक क्षोभ का कारण बनेगा। लेकिन समझ के इतना मेरे हाथ में इतना कर दिया है, इसका हमको तृप्ति मिलती रहेगी।
ना। तो ये थोड़ा सा हमको ध्यान रखना है। तो बेसिकली अगर और टेक्निकली देखेंगे तो हम वास्तविकता को नहीं समझ पाने के कारण, है ना, कुछ आशा से स्टार्ट करते हैं, और आशा के बैकग्राउंड में देखेंगे तो मान्यता यही है कि हम कुछ अच्छा करेंगे तो बाहर वाले से कुछ अच्छा मिलेगा ही। अब इस मान्यता से स्टार्ट करते हैं और बाहर वाला उस तरह से रिस्पॉन्स करता नहीं है तो फिर हम परेशान होते हैं। तो पलट कर वापस अगर अपने से पूछा जाए कि हमने भाव से स्टार्ट किया था, हम तृप्त थे, हमने भागीदारी किया सुखी होकर, यहाँ तक ठीक है, अब उसके सही रिस्पॉन्स ना हो करने के कारण अब मेरे दुख का कारण क्या है, अगर अब अपने वापस पूछा जाए तो तीन कारण हो सकते हैं। या तो उस व्यक्ति का व्यवहार है मेरे दुख का कारण, या कोई परिस्थिति है, या फिर से जो मैंने निर्णय लिया है अभी उसके लिए विरोध का भाव लाने का, यही फिर से मेरे दुख का कारण बन गया है। और अगर फिर से विरोध का भाव आ गया है, ये मेरे दुख का कारण बन रहा है, तो अभी जो मैं भाव से स्टार्ट किया था, जो मुझे लग रहा था, वो किसी मान्यता से स्टार्ट हुआ है। क्योंकि समझ से स्टार्ट करेंगे तो उसकी चैतन्य इकाई को भी दो भाग में देख पाएँगे कि उसके भी संस्कार है, उसकी भी अपनी स्थिति है, लेकिन उसमें भी कुछ इन्नेट है। मेरे भी संस्कार है, मेरी भी एक स्थिति है, मेरे में भी कुछ इन्नेट है। अगर ये दोनों बातों को हम क्लियरली देख पाएँगे कि जब मेरे संस्कार मेरे ऊपर हावी होते हैं तो मेरा भी भाव बदल जाता है, दूसरे के संस्कार उस पर हावी होंगे, अन्यथा संस्कार, उसका भी भाव विचार बदलने की संभावना तो है ही। लेकिन इन दोनों के साथ हमें जो इन्नेट है वो तो सही है। इतनी क्लैरिटी से करेंगे तो फिर हम हमारे में जो भाव बनेगा उसके लिए, है ना, उस इन्नेटनेस को देखते हुए उसमें निश्चितता बनी रहेगी। जी दीदी।
जी दी जी भैया, क्लैरिटी बनी हुई, पर अभी विरोध का भाव तो बिल्कुल भी नहीं है।
हाँ, आपकी आवाज़ स्लो हो गई।
वही रियलिटी को मैं अभी भैया ऐसे है कि मेरा विरोध का भाव तो नहीं है बिल्कुल भी। वही है कि मैं दोनों चीज को देख पा रही हूँ कि जो उनकी अपनी जो संस्कार स्वभाव है, तो हो ही सकता है जैसे आपने उदाहरण दिया कि कोई चेंज है या कोई जो भी उनकी अपनी बनी हुई है, अ, उस वो तो मेरे हाथ में नहीं है, पर ये कि मैं अपने में तो अ, कम से कम अ, ठीक से कर पाऊँ उस चीज को। तो अभी मेरा विरोध वाला तो नहीं है बिल्कुल। और हम्म, कहना चाहिए जैसे कहते हैं ना कई लोग कि रिश्ता भी टूट गया, पर रिश्ता तो टूटा ही नहीं, क्योंकि वो तो इतने साल भी बीतने के बाद वो बात अभी अंदर चली ही रहा है, तो रिश्ता तो वो कनेक्टिविटी तो है ही है कहीं ना कहीं।
जी।
बस ये कि मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी जो भी मेरी डेस्टिनी है मैं उसको क्लैरिटी से चलूं। अगले का <clears throat> अगर भाव बदलता है तो भी ठीक है, मेरे लिए मुझे कोई रिग्रेट नहीं रखना है, और मैं अपने आप को सहज रख पाऊँ और अपनी अंडरस्टैंडिंग के साथ चलूं, सही समझ के साथ बनी रहूँ। तो मुझे लगा कि यही मुझे जो बार बार यहाँ दिखती है कि अपने आप को ठीक रखूं, क्योंकि हमने हर तरफ से कोशिश की, अगला अगर नहीं समझना चाहते तो ठीक है, फिर वही वाली बात है ना भैया, एक पेड़ को मैं भी कब तक पकड़ के रखूंगी ना, अगर वो पेड़ उखड़ना चाहता ही है तो वो वो तो फिर मेरे हाथ में नहीं है। मेरा काम है कि वो भैया मेरा क्या अ, अ, संकल्प था, क्या वो जैसे बीज लगाया और क्या उसकी अपनी उनकी स्वभाव संस्कार जो भी है, है ना, हो सकता है उस टाइम क्वालिटी नहीं होगी, क्वालिटेटिव नहीं होगी, क्वांटिटेटिव में भी कुछ कमी रही होगी, पर मैं इस चीज को देखती हूँ तो मुझे लगता है कि मैं इसमें भागीदारी बहुत अच्छे से करी। अब मैं इसमें पूरा खुश हूँ, मुझे कोई उसमें वो नहीं है। बट, अ, ठीक है, आप समय पे छोड़ते हैं उसको, मुझे ऐसा बार बार ये आता है।
जी। जी। हाँ, समय पर छोड़ दें, और समय पर जब छोड़ने का निर्णय ले रहे हैं तो ये बात ध्यान में बनी रहे कि वो व्यक्ति भी सुखी होना चाहता है, लेकिन सुखी होने का सही क्या प्रस्ताव है वो उस तक कभी नहीं गया है।
और जी भैया। नहीं गया अ, वो प्रस्ताव।
तो अपने संस्कारों से कुछ सुखी होने की कोशिश कर रहा है वो,
जी जी।
है ना। और उसके इस प्रयास में उसकी निश्चितता निरंतरता हो जाएगी, ऐसा नहीं है। समय के साथ जब हम समय पे भी छोड़ रहे हैं ना, तो ये बात का अपने में ध्यान बना रहे कि समय पे छोड़ने का मतलब कि उसका ध्यान जाएगा धीरे धीरे,
जी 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 भैया।
है ना।
हाँ जी, इसी पे।
तो इतना करके अगर समय पे छोड़ेंगे तो हम कंफर्टेबल बने रहेंगे।
जी जी। इसमें भैया मैं भी सहजता से रह पाती हूँ, आराम से सब कुछ कर पाती हूँ। और अ, एक जो अ, जहाँ भी मतलब वो जैसे ना सब कुछ अ, होते हुए भी मेरे को कोई भी चीज में खिंचाव नहीं होती है, तो फिर वही इनेट हैप्पीनेस के साथ जब मैं रहती हूँ तो ठीक है ना। अगले की संस्कार है, ठीक है, वो भी तो एक अपनी जर्नी में आया, जब अपना बदलना होगा उनको बदलेंगे, नहीं बदलेंगे वो उनकी अपनी पर्सनल जर्नी है, मेरी अपनी जर्नी है ना।
जी।
मेरा ध्यान दिलाने का काम था, मैंने ध्यान दिलाया।
जी।
और हमारा और कोई।
उसमें बस एक लाइन और ऐड कर दूं मैं उसमें कि हमारा ध्यान दिलाने का काम है, हमने उसको ध्यान दिलाया, हमारा भाव अभी भी हमारी समझ के आधार पर चल रहा है, इससे मैं कंफर्टेबल हूँ, और मैं कंफर्टेबल हूँ इसलिए फ्यूचर में भी मैं ओपन रहूँगा,
जी भैया। जी जी जी
है ना। ये एक इंडिकेशन है कि मैं समझ के साथ भाव के साथ में हूँ। तो व्यक्ति कभी भी फिर से वापस आएगा तो मैं फिर से विश्वास और सम्मान के भाव से स्टार्ट करूंगा, ना कि पिछले कंप्लेन से स्टार्ट करूंगा।
जी
अगर फिर से मैं भाव से स्टार्ट कर पा रहा हूँ तो इसका मतलब मेरे में जो भाव बन रहा है ये समझ से ही बन रहा है।
जी।
है ना, एक बात ये है।
भाव तो भाव तो भैया बिगड़ा ही नहीं पहले दिन से, बट वही है कि वो अंदर एक इतना ज्यादा कहीं बार वो माइंड से जैसे इतना सफोकेशन से भर देते हैं ना, वो उसको निकालने में मुझे भैया इतना समय लग गया।
जी जी।
मतलब कि मैं फिफ्थ बैच में जुड़ी थी, तब से लेके उससे पहले से ही प्रॉब्लम चल रही थी। अब तो मुझे खैर कोई विरोध नहीं है, मैं इसमें क्लियर हूँ बिल्कुल। बट यहाँ पर जैसे वास्तविकता के ऊपर काफी दिन से चल रहा था तो मैंने कहा चर्चा में रखूँ थोड़ा सा।
सही बात।
हालाँकि मेरे को जो भी इसके पीछे दिखता है उसको मैं थोड़ा सा अपना उतारने की कोशिश करती हूँ, लिखती हूँ कि इसके पीछे क्या है, अगले की मान्यता है कि मेरी मान्यता है या मेरी कोई संस्कार है जो अड़े आ रही है, या मैं उसको देख पाऊँ।
जी जी।
और मैं चाहती हूँ कि मैं बहुत बहुत क्लियर से देख पाऊँ, बहुत ऑनेस्टी के साथ उसको कर पाऊँ। अगले का तो मैं ध्यान दिलाऊं, ठीक है, वो तो कोई बात नहीं, पर मैं स्वयं के साथ जो है इतनी ऑनेस्ट रहूँ कि मुझे कल को किसी के प्रति या कोई मुझे उंगल ना करे, क्योंकि बहुत बहुत मैंने ना चाहते हुए भी बहुत क्लैरिटी के साथ भी मेरे को बहुत कुछ झेलना पड़ा और वो मैंने अकेले ही झेला।
जी
तो मैं नहीं चाहती हूँ कि दोबारा मेरे पे कोई, मेरे स्वाभिमान पे कोई उंगली उठाए।
जी जी
इस पे थोड़ा सा मेरे को आता है कि मैं अपना सेल्फ रिस्पेक्ट में बहुत ज्यादा रहती हूँ और मैं नहीं चाहती हूँ कि कोई भी मेरे कारण किसी को तकलीफ हो। हालाँकि मैंने किसी को दिया नहीं, इतना भी कोई तकलीफ नहीं दिया, पर ठीक है, हो सकता है जाने अनजाने में भी कोई मेरे संस्कार के बस मैं भी रही होंगी कुछ। तो बहुत बढ़िया भैया, आपकी सेशन सुन के बस मुझे सुनना बहुत अच्छा लगता है।
जी
मैं कुमार भैया की भी जब सुनती थी, मैं भैया को बोलती थी, मैं लास्ट में जब हैंड रेस करती थी तो समय हो जाता है, और मुझे सुनना ही अभी बहुत अच्छा लगता है। और जब मिस होती है तो मेरे को अच्छा नहीं लगता है कि आज मेरा मिस हो गया। जी भैया, थैंक यू भैया।
जी। ओके दीदी, नमस्ते।
नमस्ते भैया।
हाँ नमस्ते भैया। अभी मैं दीदी की बात सुन रही थी और सोच रही थी कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं भैया जो हम अपनी मान्यताओं को की तरफ ही हमारे को हम जैसे सेल्फ रिस्पेक्ट कर रहे हैं वो शायद हमारे अंदर की मान्यता ही है।
जी दीदी।
कोई भी हमें शायद दुखी नहीं करना चाह रहा पर हम दुखी हो रहे हैं। या तो हमने कैसे बोलूं, या तो हमने उन्हें दुखी करा था किसी भी गलती अ, किसी भी वे में, तो आज वो उन्होंने हमें वो पलट के आंसर दिया होगा। ऐसा ही कुछ भैया।
नहीं दीदी, नहीं नहीं, देखिए उसको ऐसे, उसको भी ओपन रखते हैं, है ना। उसमें जो मूल बात है वो यही है कि मेरे संस्कारों में क्या चल रहा है, मैं अवेयर नहीं हूँ, है ना, और किसी मान्यता के तहत कुछ निर्णय ले लेता हूँ, उससे भाव विचार होता है, फिर व्यवहार होता है, और सामने वाला हर्ट हो जाता है। ये एक पार्ट हुआ।
फिर जब सामने वाला हर्ट हो रहा है और फिर मेरे तक बात आ रही है, तो मैं फिर से अपने विचारों में अवेयर नहीं हूँ और उसकी किसी मान्यता के तहत जो वो इनपुट दे रहा है उसको लेता हूँ तो फिर से हर्ट होता हूँ। तो पहला वाला पार्ट जो हो गया वो तो हो गया संस्कारों के कारण, लेकिन अब अगर कोई इनपुट आ रहा है मेरे पास, उसको मैं निर्णयपूर्वक तय कर सकता हूँ अगर step one two three four five तक जाए तो, कि अब मुझे अपने अंदर विरोध का भाव रखना है या संबंध का भाव रखना है। संबंध का भाव रहेगा तो विचारों में कैसा फैलेगा? संबंध का भाव रहेगा तो विचारों में ये फैलेगा कि अब हम क्या करें नेक्स्ट, जिससे सामने वाला का भी ध्यान जाए, उसका भी सही पर ध्यान चला जाए, उसको भी अपना पोटेंशियल क्लियर हो जाए, इसके लिए हम क्या प्रोग्राम बनाएँगे। संबंध के भाव से नहीं करेंगे, विरोध के भाव से अगर हम विचार चला रहे हैं तो कैसे फैलेगा? तो फिर ऐसे फैलेगा कि उसका को कितनी बार भी ध्यान दिला दो, ध्यान तो जाता नहीं है, है ना। अभी तो हम उसको ड्रॉप ही कर देते हैं, कभी समय बताएगा, परेशान होगा तो फिर समझेगा खुद ही। अब ये सब जो चल रहा है ना, ये विरोध के भाव से विचार बन रहा है। संबंध के भाव से विचार बनेगा तो हम उसके लिए ओपन रहेंगे, प्रोग्राम बनाएँगे, और उसको रिसीव करेगा नहीं करेगा वो तो फिर हमारे हाथ में है भी नहीं, लेकिन हमारे अंदर जो भाव विचार चलेगा उसकी ग्रोथ के लिए, फिर उससे हम दुखी नहीं होंगे। तो इसलिए उसको भी ओपन रखते हैं कि मान्यता से हुआ है कि समझ से हुआ है, है ना, हमारे संस्कार की स्थिति।
नहीं भैया, आप ठीक कह रहे हैं कि जो जो भी हमारे अंदर विचार चलेगा वो हम थोड़ा सा विरोध तो रखेंगे ही रखेंगे, और जो भी हमने काम करा होगा, ये चीज मैं देख पा रही हूँ अपने आप में भी, खुद में भी, ये अभी कुछ प्रॉब्लम चल रही है और मैं अधिकतर अब जो भी काम कर रही हूँ वो विरोध की वजह से ही कर रही हूँ, और उसको मैंने अपना नाम दे दिया वजूद।
जी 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 जी
ठीक है, जो चीज हम लोग कह रहे हैं वजूद है हमारा, या हमारा स्वाभिमान है, या हमारी अपनी ईगो हर्ट होगी, एक्स वाई जेड, जितना मैं अब आपकी बातों से समझ रही हूँ, मैं ठीक समझ रही हूँ भैया?
जी जी बिल्कुल।
पर भैया इस विरोध को मैं कम तो कर ही नहीं पा रही हूँ, चाहे मैं कैसे भी देख रही हूँ, और मैं उसी के एवज में मैं आगे का निर्णय ले रही हूँ, आगे का निर्णय भी मेरा विरोध का ही चल रहा है। संबंधों को, को मैं कायम कर ही नहीं पा रही हूँ।
जी
कोशिश तो करती हूँ कि संबंध को कायम रखूँ, पर नहीं कर पाती। पर एक चीज और भी होती है हमारी, कि जैसे जिस संबंध को से के साथ मैं विरोध में हूँ, पर अगर इसी संबंध को, इस संबंध को कोई और विरोध में देखता है तो मैं उसको आंसर दे देती हूँ क्योंकि आप कौन होते हैं। तो इसको हम क्या कहेंगे?
उसी संबंध में मैं विरोध में हूँ, पर उस उस संबंध में अगर कोई बं, दूसरा बाहर वाला बंदा उससे विरोध करता है तो हम उसके साथ खड़े हो जाते हैं।
जी दीदी। हम्म।
फिर ऐसा क्यों?
जी जी।
ये मेरी कौन सी मान्यता आ जाती है? हेलो।
<laughs> जी दीदी जी, मैं सुन रहा हूँ।
हाँ भैया, थोड़ा सा बताएँगे उसमें।
जी। हाँ, तो दीदी देखिए, विरोध का भाव और संबंध दोनों एक साथ तो नहीं चलेगा कि मेरे में विरोध का भाव भी बना रहे और मेरे संबंध भी अच्छे बने रहे, है ना। तो ये जो विरोध का भाव अपने में बना हुआ है ना, उसको हैंडल करने के लिए ही हम लोग इतने स्पष्ट स्टेप्स पर बात कर रहे हैं। लेकिन बेसिकली होता है क्या, जब विरोध का भाव होता है तो हम अपने से ये नहीं पूछ पाते हैं कि इसका निर्णय कौन ले रहा है, आधार कौन है। उस समय हम ये देखने लगते हैं कि इसका कारण कौन है, और ज़्यादातर तो कारण बाहर वाला ही दिखता है। इस वजह से वो सेटल नहीं हो पाता है। है ना? तो अगर सेटल करना है तो उसमें अपने से पूछा जाए कि ये जो विरोध का भाव चल रहा है, क्या ये मुझे सहज है, क्या मैं इसकी निरंतरता चाहता हूँ, है ना, इसका निर्णय कौन ले रहा है।
सहज तो नहीं होता भैया।
जी, फिर इस पूछिए इसका निर्णय कौन ले रहा है है ना। अब उसमें देखिए एक सावधानी ये रखिए।
निर्णय तो मैं ही।
हाँ, निर्णय मैं ही ले रहा हूँ तो फिर पूछिए अपने निर्णय से कि ऐसा निर्णय मैं क्यों ले रहा हूँ जिससे मैं अपने में दुखी हो रहा हूँ। फिर अपने से ये पूछिए कि अगर मैं दुखी हो रहा हूँ तो ऐसा निर्णय।
हम्म। मैंने अभी आपको बताया ना। हाँ, जो चीज मैं आपको बोल रही हूँ कि मैं निर्णय तो मैं ही ले रही हूँ इस चीज के लिए भी, पर मैंने उसको अपना निर्णय लेने के बाद उसको वजूद का नाम दे दिया कि मैं अपने अस्तित्व को बचाने के लिए कर रही हूँ,
हम्म। जी, वही तो। जी
या अपने स्वाभिमान को या अपनी उसको बचाने के लिए कर रही हूँ।
जी। तो बेसिकली देखेंगे, मैं अपनी इमेज को बचाने के लिए कर रहा हूँ, है ना।
हाँ, एक रिश्ते।
मैंने अपने, जी, अपने में जो अपने लिए इमेज बना रखी है और अपने में अपनी इमेज दूसरों के अंदर जो बिठा रखी है अच्छे इंसान की, वो कहीं डिस्टर्ब ना हो जाए, इसलिए मैं उसका विरोध करता रहता हूँ। लेकिन ये बात अगर क्लियर हो जाए कि वो इमेज को मैं ठीक से इवेल्युएट कर लूँ, इमेज मतलब मान्यता, उसको ठीक से इवेल्युएट कर लूँ और इवेल्युएट करके मैं उससे मुक्त हो सकता हूँ, ये मैं ही मुक्त हो सकता हूँ, इस बात पर अगर ध्यान चला जाए तो फिर हम निर्णय को सही कर सकते हैं।
है ना। तो इससे निकलने का पोटेंशियल मेरे है मेरे में, और इससे मैं मुक्त भी हो सकता हूँ, ये मैं स्वयं भी कर सकता हूँ, ये बात अगर दिख जाए तो फिर ध्यान चला जाएगा। अभी हमको लगता है इससे मैं मुक्त तब तक नहीं होऊँगा जब तक सामने वाले को अपनी गलती ना पता चल जाए।
सही बोल रहे हैं भैया आप।
जी, तो इसीलिए हम सामने वाले को ये दिखाने में लग जाते हैं, देखो गलती तो तुम्हारी है, और जब तक स्वीकार नहीं लोगे तब तक तो तुम्हें बताते ही रहेंगे, है ना। तो बहुत समय हम वेट भी करते रहते हैं, अब ये फंसेगा ना तब हम बताएँगे, और उतने समय तक हम पीड़ा में बने रहते हैं, क्योंकि हमने ये मान लिया है कि दूसरा वाला गलती जब स्वीकारेगा तभी हम कंफर्टेबल हो सकते हैं। तो ये जो बैकग्राउंड में मान्यता है ना, अभी टेक्निकली देखेंगे तो ये हमारे अंदर बहुत अहंकार रहता है, और वो अहंकार से हम कहीं ना कहीं डोमिनेट करना चाहते हैं, और ये मान लेवा दिलवाना चाहते हैं दूसरे को कि तुम्हारी गलती इसको स्वीकारो। तो इसकी गलती होगी, उसमें हम ये नहीं कह रहे गलती दूसरी कभी नहीं होगी, लेकिन हमारे में जो अहंकार चल रहा है, हमारे में जो विरोध का भाव चल रहा है, इसका दुख तो मुझे मिल ही रहा है। वो भले एक साल बाद स्वीकारे, लेकिन एक साल तक तो मेरा दुखी होना तय हो गया। अब हमको ये दिख जाए कि निर्णय मेरा है, मेरे में देखने का पोटेंशियल है, और इससे को मैं स्वयं से बाहर निकल सकता हूँ, ये विश्वास आ जाए, तो मैं अपने अहंकार से मुक्त हो सकता हूँ। सही क्या में अगर मैं भाव विचार चलाऊँगा तो। ठीक है दीदी, तो मेरे ख्याल से इसको और थोड़ा सा देखिए, अभी समय भी हो रहा है, है ना।
ठीक है भैया।
जी, फिर जरूरत पड़ेगी तो कल हम लोग फिर इस पे इस पे कल से कल चर्चा करेंगे।
नमस्ते भैया। ठीक है भैया।
जी, तो नमस्ते सभी को।